माध्यमिक विद्यालय के नेतृत्वकर्ता का दृष्टिकोण क्या होना चाहिए? एक माध्यमिक विद्यालय के नेतृत्वकर्ता को विद्यालय नेतृत्व पर एक व्यापक परिप्रेक्ष्य विकसित करने की आवश्यकता है, जिसमें चार प्रमुख पहलुओं पर समझ सम्मिलित है। आइए इनमें से प्रत्येक को एक एक करके समझते हैं। पहला, प्रशासनिक एवं प्रबंधकीय भूमिकाओं से आगे नेतृत्व की ओर बढ़ना। एक माध्यमिक विद्यालय के संदर्भ में अक्सर ये देखा जाता है कि अधिकांश विद्यालय प्रमुख अपनी भूमिकाओं और जिम्मेदारियों को प्रशासक के रूप में या अधिक से अधिक प्रबंधकों के रूप में देखते हैं। हालाँकि विद्यालय में बदलाव लाने, नेतृत्वकर्ता और परिवर्तन के वाहक बनने के लिए नए ज्ञान एवं कौशल के परिप्रेक्ष्य, समझ और अनुप्रयोग में बदलाव की आवश्यकता है। एक नेतृत्वकर्ता की यह विशेषता है कि वह दायरे में रहते हुए जोखिम उठाए, कार्यों एवं विफलताओं की ज़िम्मेदारी ले एवं लक्ष्य प्राप्त करते समय एक नेतृत्वकर्ता सभी हितधारकों को श्रेय देकर पुरस्कृत करता है। वह अपने कार्यों के माध्यम से दूसरों को प्रेरित कर एक सहभागिता की संस्कृति विकसित करने की क्षमता रखता है। एक ऐसी संस्कृति जिसमें सभी लोग स्वतंत्र रूप से निडर होकर काम कर सकते हैं। इस तरह नेतृत्वकर्ता प्रशासनिक एवं प्रबंधकीय कार्यों को करते हुए आगे बढ़कर विद्यालय नेतृत्व के अपने दायरे का विस्तार करने में निरंतर प्रयासरत रहता है। दूसरा, मूल्यवाहक नेतृत्वकर्ता बनना। विद्यालय नेतृत्व पर उपलब्ध साहित्य में एक नेतृत्वकर्ता से मूल्य नेतृत्व की अपेक्षा की जाती है। नेतृत्वकर्ता एक विद्यालय का प्रेरणा स्रोत है, इसलिए वह जिन मूल्यों का पालन और अभ्यास करता है, वे विद्यालय के साथियों एवं छात्रों के बीच पारस्परिक संबंधों को निर्धारित करने के साथ साथ विद्यालयी शिक्षा के परिणामों को प्रभावित करने की क्षमता रखते हैं। मूल्य नेतृत्व के चार मुख्य क्षेत्र हैं: मूल्य, धारणा, ज्ञान एवं अनुभव। एक नेतृत्वकर्ता में सत्यनिष्ठा, निष्पक्षता एवं आत्म अनुशासन जैसे मूल्यों का अभ्यास करने का साहस है। उभरते मूल्यों में से एक महत्वपूर्ण मूल्य है परस्पर निर्भरता, जो कि सरल शब्दों में कहा जाए तो प्रत्येक व्यक्ति की स्वतंत्र रूप से प्रगति करने और फिर एकजुट होकर संगठन के रूप में प्रगति करने की क्षमता होती है। यह अवधारणा स्वतंत्रता के समान नहीं है, जहाँ प्रत्येक व्यक्ति साझा किए बिना ही अपना काम करता है। यह सहनिर्भरता भी नहीं है, जैसे कि किसी कार्य को पूरा करने के लिए हमेशा किसी और की ही आवश्यकता पड़े। परस्पर निर्भरता व्यक्तिगत शक्तियों पर निर्मित होती है, जिसमें प्रत्येक व्यक्ति स्वतंत्र एवं सहयोगात्मक रूप से विद्यालय के विकास में योगदान देता है।
धारणाएँ मूल्यों के समूह का एक और महत्वपूर्ण गुण है, जो सही दृष्टिकोण से पनपता है, जैसे कि विद्यालय में छात्र विविधता की ताकत में विश्वास रखना, यह विश्वास रखना कि प्रत्येक छात्र सीख सकता है और प्रगति कर सकता है, गैर भेदभाव का अभ्यास करना आदि। अगला क्षेत्र है ज्ञान का, जिसमें नेतृत्व और प्रशासनिक मामले, नियमों एवं विनियमों की समझ, नेतृत्व की अवधारणा और इसकी शैलियाँ एवं लीडरशिप फॉर लर्निंग की अवधारणा का गहरा ज्ञान होने जैसे व्यापक श्रेणियाँ शामिल हैं। माध्यमिक विद्यालय के नेतृत्वकर्ता को अपने व्यावसायिक अभ्यास को बेहतर बनाने के लिए एक नेतृत्वकर्ता के रूप में अपने अनुभवों पर आत्मचिंतन करने की आवश्यकता है। उदाहरण के लिए, विद्यालय नेतृत्व टीम द्वारा लिया गया कोई एक निर्णय परिणाम देने में विफल रहा, जिसके फलस्वरूप यह घटना नेतृत्वकर्ता एवं शिक्षकों को चिंतन करने के लिए एक सुअवसर प्रदान करती है। तीसरा, नेतृत्व का अभ्यास। शोध इस तथ्य की ओर इंगित करते हैं कि लगभग सभी सफल नेतृत्वकर्ता कुछ प्राथमिक नेतृत्व गुणों का समान प्रदर्शन करते हैं। इन प्राथमिक नेतृत्व गुणों को चार श्रेणियों में रखा जा सकता है। दिशा निर्धारित करना, संबंध बनाना एवं लोगों का विकास करना, विद्यालय का विकास करना एवं शिक्षण कार्यक्रम में सुधार लाना। चौथा, एक लीडर बाय एक्शन के रूप में उभरना। नेतृत्व के संदर्भ में दो प्रकार के नेतृत्वकर्ताओं की पहचान की जा सकती है, लीडर बाय पोजीशन एवं लीडर बाय एक्शन। पद के आधार पर नेतृत्वकर्ता यानी लीडर बाय पोजीशन वे व्यक्ति होते हैं जिन्हें या तो नियुक्त किया गया है अथवा वरिष्ठतम होने के कारण उन, उस पद पर कार्यरत हैं। लीडर बाय एक्शन वे नेतृत्वकर्ता हैं जो पद से नेतृत्वकर्ता होने के अतिरिक्त पहल कर पाते हैं, बदलाव लाने के लिए कार्य करते हैं एवं अन्य को प्रभावित करने की क्षमता रखते हैं। अपने कार्यों के द्वारा लीडर बाय एक्शन सभी हितधारकों के साथ एक सहयोगी दृष्टिकोण का निर्माण करते हैं। ज्ञान, कौशल एवं सकारात्मक अभिवृत्तियों के माध्यम से लक्ष्यों के अनुसरण में सभी को साथ लेकर चलते हैं। क्या आप भी एक लीडर बाय एक्शन हैं? निष्कर्ष। हम जानते हैं कि आप सभी नेतृत्वकर्ता हैं। हालाँकि इन चार दृष्टिकोणों को विकसित करने और अभ्यास करने से आपको एक असाधारण नेतृत्वकर्ता बनने की इस आगे की यात्रा में मदद मिलेगी। इन दृष्टिकोणों का संचालन आपको अपने माध्यमिक विद्यालय को बदलने, छात्रों के सीखने में सुधार करने एवं छात्रों को अकादमिक एवं व्यावसायिक शिक्षा प्रदान करने हेतु एक सकारात्मक दिशा प्रदान करेगा।